हेलो गुट इमनिंग कैसे हैं आप सब उमीद करती हैं बहुत अच्छे होंगे और बज़े हैं साड़े चार और मैं कीचन में आ गई हूँ और कीचन को इतना ज़्यादा मेसी कर रखा है इसको समेठती हूँ और आज मेरा फास्त है तो मैंने आलू बाले हैं तो इनको फ्राई करके खा लेती हूँ थोड़ा सा फिर दिन ढल जाएगा तो उसके बाद हम कुछ नहीं खाते तो आपके साथ इवनिंग रूटिन से एर करूंगी तो वीडियो के लास तक बने रहना सो करते हैं तो यहां पर मैं आलू को निकाल रहे हूँ उसके बाद इसे थंडा करलूँ यह और सीधा मैं इसमें थोड़ा सा फ्राई करने के बाद काली नमक और सेनदा नमक डाल कर खा लेती हूँ तो मेरे आलू बलकुल थंडे हो चुके थे और मैं इसको छीड वगर लिये थे तो अब मैंने थोड़ा सा तेल कड़ाई में रख दिया है और इसके बाद मैं आलू को छोटे छोटे पीज़े का लेती हूँ बच्चे भी खा लेंगे और मैं भी खा लेंगे और इससे क्या होता है भूख मिट जाती है अदरवाइस मुझे टिकी बनाने का मन कर रहाँ था लेकिन टिकी हमें कल ही खाई थी इससे ध describing मैं दास होता है ना उससे थोड़ा पेट भर जाता है लेकिन bitches हो गए था बच्चे होते हैं ना तो उन्होंने खा लिया था मैंने कटोरी भर कर फ्रीज में रखा था कि मैंने सोचा था कि मैं स्याम के टाइम आलू डाल कर खा लोंगी इस दही में तो अच्छा लगेगा थोड़ा सा ठंडा होता है बट बच्चों ने खा लिया था इसी की वज़े से देख सकते हैं आप मेरे सिंपल से आलू चाट वन क करना के बाद मैं आ गई थी जाडू निकालने के लिए आप देख सकते हैं भहुत सारे पत्ते आजाते हैं जिस दिन हवा चलती है तो भूद लगा रहा रहे हम यहां यहां पर मेरी जाडू लग रही है आपते क बर मेंगे से पत्कर 200-फैरग जहां लेगी में जहाली गण बहुत सब्सक्राइब भी स्प्सक्राइब जाडो मैं जरा होने अन daar गणाएं तो अरवरी मैं 6 आएद चीएं तक यहां पर मस्ती करते रहेंगे क्योंकि यह चार पाई पूरे दिन विचारी धूप में पड़ी रहती हैं क्योंकि कहां पर रखें इसको अंदर थोड़ा सा भरा भरा सा लग रहा है जिसकी वैज़े से फार डालना पड़ता है रात को अंदर डाल देते हैं लेकिन सुगे इसको णímघिने Совет इसको जालके हैं बच्चें फ्रस्टी क्योंकि नहीं पेला आटी है। तो इतने सारे पत्ते खटे हो गए हैं इसको मैं डुत बिन में डाल लेती हूं और उसके बाद हम कोड़े के अंदर डालकर आएंगे बिल्कुल जो बारिक बारिक वाहिट वाहिट किलर की के रिप्पी होती है वो आ रही है तो यह से मैं ड़स्टर में डाल कर लेकर जा रही हूं उसके बाद से पूडी में डाल कर आएंगे ये सारा काम करने के बाद मुझे जाना है खेट में और खेट में मुझे लेकर आना है चारा पसो का तो इसी तरह से हमारा इवनिंग डूटिन होता रहता है और आज जो देदी है वो अपने स्कूल के काम में लगी ही है तो पसो का सारा काम भी मैंने ही किया है आज और आज अभी अभी फॉन आया है कि मामा जी वगेरा है वो जो मैंने बताया था तूड़ा लेकर आएंगे तो आज तो ओई भी ज़्यादा काम विखर जाएगा क्योंकि जो वो तूड़ा आता है वो ऐसी मसीन से बनता है तो इसमें इतनी ज़्यादा रिपी होती है तो वो अगर आएगा तो सूट करूंगी कैसे कैसे होता है तो वो दिखाऊंगी आपको पसुभार बैठे हुए हैं और अब पाच बज़े का टाइम है तो पाच बज़े ही हम पसुभार बानते हैं तो मैंने एक प्रात के अंदर सारा कोड़े को डाल दिया है और इसके बाद मैं कोड़ी में डाल कर आजाऊंगी पूरा धर क्लिन हो चुका है तो दोस्तों मैंने जाड़ू लगाने के बाद मैं चली गई थी खेत के अंदर फिर मैंने पस्वों को पाने पिलाया आकर चारा डाला जो नार तो डाल दिया था लेकिन जो ग्रीन चारा होता है वो डाला और के बाद मैं आ गई हूं बर्तन वोस्त करने के लिए और अभी टाइम हो रहा है 6 बजे का हम खेत के अंदर जाते हैं तो मेरे को 15 मिंट लग जाते हैं दो तीन एकड़ जमिन को क्रोस करकर जाना पड़ता है सड़क पार करकर तो मुझे 15-20 मिंट लग जाते हैं चारा काटने तो कोई भी चीज घर में बनती है तो बर्तन तो होते ही हैं तो हम बर्तन ऐसे ही भार बैटकर वोस्त करते हैं सिंग वगेरा में बर्तन वोस्त करते हैं वैसे भार बैटकर जल्दी हो जाते हैं सिंग बस सिंग का एक बेनेफिट यह होता है कि जब भी आपके दो या तीन ब बरतन और बहुत करते हूं कि हमारा फैमिली काफी बड़ा है और बैट कर ही बोस करती हूं तो इससे मैं ने बालती को भर लिया था और यहां पर मैं फटापट से बरतनों को साबुन लगाई और मेरी बेटी दर उदर घूम रही है चपल पैनाती हूं तब भी निकाल कर पता नहीं कहां से और कहां चली जाती है यह बस ऐसी ही है तो यह हो गया है काम बरतन वगएरा वोस कर लिये थे उसके बाद टाइम हो गया था पूजा का क्योंकि दिन चिपने से पहले हम पूजा कर लेते हैं तो यह नाइट की पूजा हो रही है जो नाइट की समय होती है सबाद 6-6 वज़े के करीबन का टाइम है और यहां पर मैं कर रही हूं पूजा एक बार सुबह पूजा की जाती है एक बार स्याम को पूजा की जाती है पूजा करने के बाद यहां पर हम खरेंगे आरती तो आरती का मैंने जो लगाया था उन्हीं लगाई थी क्योंकि मैं आरती हमेशा ही फोन के अंदर सुनती हूं तो बस ऐसे ही मैंने बत्ती को लगा अगर्वत्य धूबत्य लगा लेते हैं और उसके बार बच्चों को पर्षा दे डिए हैं यही ऌती है हमारी सिंपल से पूजा कुछ जब अगेरा हो चुकी थी और उसके बाद मैंने कहा था कि कपड़े हैं वह बहुत जादा हो रहे हैं तो सुदह तो मैं नहीं कर पाई थी उनको टह तो अब मैं उनकी टह लगा रही हूं और चार पारी के उपर आप देख सकते हैं फूरे कपड़े ही कपड़े में जब दर्वी हैं तो उनको मैं सभी को अपने अपनी जगया पर रहत देती हूं और मेरे जुमेरा स्वेंट की कपड़े हैं उनको मुझे प्रेस करना है तो प्रेस करने के लिए अलग साइड में रख देती हूं आज होगी तो ठीक है दरवाई कल हो जाएगी डेखते है आज क्योंकि आज हभी जो मामा जी है वो तूरा वगयरा लेकर आ गए हैं तो उनका ठीक है दीडि बना रही है मैं सुभों सभाव зачем बनाने हो जाएंगे और मेरी बेथी हभी जस्ट एक खंटे के लिए शूरं की साइम सो जाती है तो इस समय हभी शाम ही है नाइट नहीं ह तो मामा जी आ चुके हैं लेकिन जो मजदूर है तूरा अंदर डालेंगे जो भरेंगे कमरे के अंदर वो नहीं आये है तो उनकी चाय वगेरा मैं बनाऊंगी और मेरी बेटी अभी उठ गई हो इतना जोल जोल से रो रही है मैंने अभी उसको भार बेज़ा है क्योंकि मैं कह है लगा रही हूं फटा फट से लगा लेती हूं थोड़ी देर अगर रुक जाती है तो अधर वाइस वो इतना रो रही है बस पूछो मत और उसकी च्छोटी सी क्लिप मैं अब लास में आड़ करूंगे आप देख लेना फोड़ा साथ को बैलाने की कोसिस करते हूं कैसे के लिए अच्छी लगे तो लाइक तरू कर देना अर्दि का पढ़ाई नहीं करें कंशार रायालो यह किसकाय यह? किसका है ममा का किसका ममा किसका है ये किसका है बताओ लव मैं बंद कर दू ये ले ले एलोवेरा ले ले देखो कितना बड़ा वाला एलोवेरा रहा ओपन करो तो खीचुदी नहीं खाएगी, खीचुदी तो खालो बाबू, तोड़ा सा खीचुदी भी खालो भाई, खालो एच़े करके दे में खीचुदी यह, आ, मीथी, मीथी, खालो बेटा, नहीं है, है ना, मम्मागा बेटा, थोड़ा सा खालो, एच़े करके, एच़े करके खालो, खालो, अच्छा नहीं लगा खालो भीटा नहीं, सारा बैड़ गंदा कर दे